हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई नीटिंग चैनल जिसकी आज की वीडियो में हम डबल कलर का एक बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनाना सीखेंगे बहुत सुन्दर ये डिजाइन है और बहुत ही इजी है बनाने में तो चलिए इसको हम बनाना सीख लेते हैं यहाँ पर देखी फंदे हमें लेने हैं थृ के मल्टिपल में प्लस बन करके आप अपने प्रोजेक्ट के अकोडिंग फंदे ले लीजए यहाँ पर हमने 16 फंदे अपने सलाई पर डाले हुए हैं 15 प्लस 1 16, 16 फंदे डाल कर हम इस डिजाइन को बनाएंगे वाइट कलर से हमने यहाँ पर फंदे डाले हैं बॉर्डर बनाया है और जो हमारी फर्स्ट रो है यह हमारी परिप्रेशन रो है इसको हम सिर्फ एक ही बार बनाएंगे और इसको हम वाइट कलर से ही बनाएंगे राइट साइड से सभी फंदों को सिधा करते हुए हम इस रोग को बनाएंगे ये देखी सभी फंदों को हम सिधा बुनते रहेंगे ये देखी राइट साइड से हमारी ये रोग कम्प्लीट हो गई अब आजाते हैं रॉंग साइड में wrong side से सभी फंदों को हमें उल्टा बुनना है यहाँ पर देखिए दो सलाईयां हमने बनाई एक पूरी सीधी एक पूरी उल्टी इनको हमें starting में ही बनाना है जिस color से भी आपने border बनाया है उसी से इन सलाईयों को हमें बनाना है अब हम अपने second color का यूज करेंगे और देखिए किस तरह से बनेंगे यह पहला फंदा यह हमारा extra stitch है आप चाहें तो इसको slip भी कर सकते हैं हम इसको सीधा बन रहे हैं इसके बाद यहाँ से हमारा design स्टार्ट होगा दो फंदे हम सीधे बनेंगे इसी तरह के लिएस सीधे बनें एक फंदा स्लिप करेंगे फिर से दो फंदे सीधे बनेंगे एक पंदा स्लिप करेंगे और इस तरह से इस पूरी रोष को हम बनाते जाएंगे देखिए लास्ट में हमने दो फंदे सिधे बुने अब इसके बाद हमारा एक फंदा बचा है ये एक्स्टर स्टिच है इसको हम सिधा बुन लेते हैं तो देखिए फर्स ट्रो हमारे डिजाइन कीए कंप्लीट हो गई अब रॉंग साइड में आ जाते हैं यहां पर देखिए पहला फंदा यह हमारा एक्स्टर स्टिच है इसको हम उल्टा बुनेंगे अशके बाद हम धागा पीछे कर लेंगे अब हमारे डिजाइन के जो फंदे हैं इनको हमेरे मैरून क्लर के फंदे हैं इनको हमें सीधा बुनना है इदेगे इनको में सिधा अब धागा आपने साइड करेंगे वाइट पंदे को छीप करेंगे फिर पीछे करके दो पंदे सिधे बहुनेगे north a लोगर के पने दो फंदे हम यहाँ पर सिधे बुनेंगे अब यह तीसरा फंदा इसको हम तग आगे करके उल्टा बुनेंगे तो यह हमारी सेकंड ड्रो यहाँ पर कम्प्लीट हो गई हमने यहाँ पर अभी तक चार सलाईया बना ली हैं जिनमेंसे दो सलाईया हमें सिर्फ स्टार्टिंग म बनानी है बाकी दोनों में हमने डिजाइन बनाया है तो देखिए दो सलाईया हमारी कम्प्लीट हो गई अब आ जाते हैं थार्ड रो में इसमें हम वाइट कलर का यूज़ करेंगे और सभी फंदों को हमें इसमें सीधा बुनना है कि सारे पंदे हम सीधा बुनेंगे दोनों कलर के हमारे पास पंदे हैं दोनों कलर के पंदों को हम सीधा बुनते जाएंगे देखे थार्ड रो हमारी कम्प्लीट हो गई आप आज आते हैं रॉंग साइड में इसमें हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे देखे चार सलाईया हमारे जो डिजाइन की हैं वो कम्प्लीट हो गई हैं अब इनी चार सलाईयों को हमें पार पार रिपीट करते जाना है तो यह डिजाइन हमारा बनता जाएगा देखे जब फोड़ा बड़ा हो जाएगा तो इस तरह से दिखना शुरू होगा कितना सुन्दर यह डिजाइन दिखाई दे रहा है एगि कितना एजी है बनाने में सिर्फ चार सलाईयों कर डिजाइन है सीधा सीधा बुंते हुए हमने इसको बनाया है और देखें कितना सुंदर यह लग रहा है आप इसे जरूर ट्राइ करें कैसा लगा कमेंट में जरूर बताईएगा थैंक यू